Everyone, welcome back to my channel. तो ये ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो मेरे गार्डन में लगी हुई है। बहुत ही अच्छी ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स है। यहाँ पे ये भिंडी लगी हुई है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है स्वास्थ्य के लिए और बहुत ज़्यादा लगी हुई है अभी, बहुत अच्छी। बहुत सारे प्लांट्स मैंने लगाए हुए हैं। सीड से सारे प्लांट जो है वो मैंने ग्रो किए थे। बहुत इजीली भिंडी के जो सीड्स होते हैं, बीज होते हैं, वो ग्रो हो जाते हैं और कहीं भी आप लगा सकते हैं कैरेट में या ग्रो बैग्स में। और ये देखिए गवार फली, ये सारी गर्मी की सब्जियाँ हैं और गवार फली भी देखिए अभी बहुत अच्छी सी ग्रो हो चुकी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी अभी इसमें फ्रूटिंग भी हो रही है और बहुत सारे प्लांट्स जो है वो मैंने कैरेट में लगा रखे हैं। और ये देखिए ये स्पॉन्ज गॉड है, इसे बोलते हैं गिलकी तरोई, जो कि अभी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी हुई है, बहुत सारी लगी हुई है। और ये मैंने टेरेस पर इसकी जो बेल होती है वो लगा रखी है और ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ग्रो हो चुकी है। और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। और गवार फली भी अभी देखिए बहुत अच्छी समर की वेजिटेबल है और बहुत अच्छी सी ग्रो हो चुकी है। और ये इसके फ्लावर्स है। तो ये सारी जो सब्जियाँ हैं वो बहुत ही अच्छी और हेल्दी होती है, ऑर्गेनिक सब्जियाँ हैं। इसमें बस आप गोबर खाद डालिए, बहुत अच्छे से ग्रो होती है। और यहाँ पे बहुत सारी अभी भिंडियाँ भी लगी हुई है, ये देखिए। और किसी को मैंने पॉली बैग में, किसी को ग्रो बैग में, इस तरीके से अलग-अलग सबको प्लांटर्स दिए हुए हैं। और कम से कम 20 से 25 भिंडियाँ जो है वो एक बार में हार्वेस्ट हो जाती है। और ये इस तरीके से यहाँ पे बहुत सारी भिंडियाँ लगाई हुई है और ये सारी सीड से ही ग्रो की है, बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं, ये देखिए। और एक ही प्लांटर में या एक ही ग्रो बैग में, पॉली बैग में दो से तीन प्लांट आप लगा के बहुत अच्छी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने पूरा जो टोमेटो है वो लगाए हुए हैं बहुत सारे ग्रो बैग्स में। और देखिए इनमें फ्रूटिंग स्टार्ट हो चुकी है और फ्लावरिंग भी हो रही है। तो जब ये बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएंगे तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अभी देखिए टोमेटो के जो फ्लावर्स होते हैं वो येलो कलर के होते हैं इस तरीके से। और ये कुछ छोटे प्लांट्स हैं टोमेटो को जो अभी ग्रो हो रहे हैं। और ये कुछ तुलसी के प्लांट्स भी इनके साथ लग गए हैं। और जहाँ भी मेरा वेजिटेबल गार्डन होता है वहाँ पे तुलसी ज़रूर लग जाती है। और ये देखिए यहाँ पे अभी आ, सारे जो टोमेटो प्लांट्स हैं उनमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है, तो अब इनमें और फ्रूटिंग होगी। तो मैंने बहुत सारे टोमेटो प्लांट्स लगा रखे हैं। और ये कद्दू की बेल है और इन्हें बीच-बीच में अपराजिता की बेल भी हो गई है। तो ये सीड्स मैंने नहीं डाले, अपने आप ही इसमें ग्रो हो जाते हैं अपराजिता के तो, और तुलसी जी के भी।
तो ये मेरा पूरा वेजिटेबल गार्डन है यहाँ पे। ये टोमेटो में अभी देखिए फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है। और कुछ में देखिए ये इस तरीके से छोटे छोटे टोमेटो भी बन गए हैं। और ये है करेले की बेल। करेले में हाँ की जो बेल है वो इस बार बहुत अच्छे इसमें करेले ग्रो हुए हैं, बहुत अच्छी फ्रूटिंग हुई है और और बहुत हैवी फ्रूटिंग हुई है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भिंडी के और प्लांट्स रखे हुए हैं। अगर भिंडी में बहुत अच्छी फ्रूटिंग चाहिए तो आप उसमें गोबर की खाद डालती रहिए हर 10-15 दिन में, या तो लिक्विड बना दीजिए या फिर आप सूखी गोबर की खाद एक एक मुट्ठी डालती रहिए इन प्लांट्स में तो इनकी जो फ्रूटिंग है वो बहुत अच्छी होती है। और ये इस तरीके से यहाँ पे ये लगी हुई है खीरा ककड़ी की बेल है। और यहाँ पे कुछ, यहाँ पे ये भिंडी के प्लांट्स है और बहुत सारे भिंडी के प्लांट्स मैंने लगाए हुए हैं। भिंडी में अच्छी फ्रूटिंग के लिए आप बहुत सारे प्लांट्स लगाइए, अगर क्योंकि भिंडी में एक बार में दो से तीन भिंडी लग सकती है तो ऐसे प्लांट्स जो है आप ज़्यादा मात्रा में लगाएँगे तो आपके घर की जो भी ऑर्गेनिक सब्ज़ी की ज़रूरत है वो कंप्लीट हो जाएगी। पंद्रह से बीस प्लांट आप लगा दीजिए। ये है कड़ी पत्ता, देखिए छोटा सा प्लांट था, अभी बहुत अच्छा बड़ा हो चुका है। और यहाँ पर देखिए और भी भिंडी के प्लांट मैंने लगाए हुए हैं। तो मेरे गार्डन में वेजिटेबल में आपको खूब सारी भिंडी के प्लांट्स मिल जाएँगे। और यहाँ पे ये करेला है। और देखिए करेला जो है वो भी बहुत ही अच्छे से ग्रो हो चुके हैं। बहुत सारे जो करेले हैं वो अच्छे से अभी ग्रो हो गए हैं और कुछ मैं हार्वेस्ट भी करती रह रही हूँ साथ साथ में। तो कुछ ख़राब भी होते हैं और कुछ पक भी जाते हैं। तो इस तरीके से देखिए हार्वेस्टिंग भी चलती रहती है और बहुत सारे करेले, भिंडी और ग्वार फली और जितनी भी गर्मी की सब्ज़ियाँ हैं और देखिए यहाँ पे कुछ लेट्यूस भी लगा हुआ है और लेट्यूस जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा और हेल्दी होता है जो बर्गर वगैरह में हम लगा के खाते हैं। और यहाँ पे ये टिंडे के जो प्लांट है वो अभी कंप्लीट होने वाले हैं। देखिए बारिश की वजह से थोड़ी सी उसमें फंगस लग गई है और यहाँ पे ये पालक के प्लांट था यहाँ पे तो मैंने हार्वेस्ट कर लिया है। ये स्पॉन्ज गॉड देखिए, ये मैंने टेरेस पर लगा रखा है और बहुत अच्छी सी ये भी ग्रो हो चुकी है स्पॉन्ज गॉड। गिल की तुरई भी बोलते हैं। अभी जो लौकी के प्लांट है उनमें फ्रूटिंग नहीं हुई है तो वो प्लांट भी अभी ग्रो हो रहे हैं। बेल होती है लौकी की तो वो भी बहुत अच्छे से अभी ग्रो हो रही है। और ये देखिए यहाँ पे ये भी स्पॉन्ज गॉड है, बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है ये भी। तो तीन से चार अगर एक साथ भी ग्रो हो जाती है तो बहुत ही अच्छा रहता है और बहुत ही खाने में स्वादिष्ट होती है। इस तरीके से इसके फूल होते हैं गिल की तुरई के और ये मीठी होती है इसलिए इसके बेल के आसपास हमेशा मकोड़े ही दौड़ते रहते हैं। और इसके जो पत्ते होते हैं वो कुछ इस तरीके से होते हैं, देखिए।
और पत्तों में कभी कभार छेद भी हो जाते हैं ऐसे। और ये जो है देखिए इस तरीके से फ्रूटिंग जो है लगी रहती है। और ऐसे ही आप काली तरोई और भी बहुत सारी तरोई के प्लांट्स आते हैं, वो भी लगा सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे नींबू का प्लांट भी लगा हुआ है और उसमें फ्रूटिंग हो रही है। ये इसी साल लिया है, इसलिए अभी इसकी ग्रोथ जो है वो कम है, लेकिन धीरे धीरे ये ग्रोथ कर लेगा। तो अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यही सारे मेरे ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स है। Thank thank.